हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12x Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की hotspot की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के hotspot में प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके है ना मोबाइल फ़ोन में ये आपका फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको है ना नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है ऐप्स का, इसे टैप करना है, ठीक है। अगले पेज में आपको सबसे ऊपर की साइड ये सिस्टम ऐप, सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको ना नीचे एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपका ये वाला पेज में ना इसमें स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा तुरंत जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए आपको बैक पेज पे जाना है, ठीक है। अब इसके भी बैक पेज पे जाना है, तो ये यहाँ पर जो ये आपने एंड्रॉइड सिस्टम सेलेक्ट किया था ना, इसी पेज में आपको है ना सबसे नीचे की साइड है सिस्टम यूआई का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब देखिए इस वाले पेज में भी स्टोरेज पे टैप करना है, यहाँ पर भी आपको इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा तुरंत जीरो हो जाता है, ठीक है, इस तरीके से। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पर टैप करना है, यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अगला काम करना ये है मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है, यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे ना ये ऑप्शन शो होता है erase all data factory reset, इसे टैप करना है। अब आपको जो है ना इस वाले पेज में, यहाँ पे जो है इस वाले पेज में आपको इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है, नीचे आपका ये पेज आता है, इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के में जो hotspot की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सभी प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपके मोबाइल फोन की hotspot की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।